अगर हम लोग इस website को सिंगल लाइन में अगर justify करें या फिर डिफाइन हम लोग करें तो website is a collection of web pages and web pages is a collection of text ट्राफिक्स वीडियोस animation etc तो website जो है वो internet पर काम करती है कि अगर internet नहीं होगा क्योंकि हम लोग यहां बैठे हुए विलाई में अगर मुझे मान के चलिए अमेरिका में कुछ information देना है ठीक है मुझे कोई और तरीका नहीं पता है ठीक है लेकिन जो वहां पर users बैठे हैं ठीक है उनको हम लोग को बहुत सारी information देना है जैसे कोई institution की बारे में बताना है और ग्राफिक्स उसमें उनको दिखाना है ठीक है वीडियो उनको दिखाना है यह टेक्स्ट वहां पर हम लोगों डिस्प्ले करना है तो इस प्रकार का कोई भी information होता है तो वह अगर किसी multiple users को हम लोग देना चाहते हैं multiple users मतलब वह हजारों की तादाद में हो सकते हैं लाकों की तादाद में हो सकते हैं तो इतने सारी यूजर्स जो है उस information को एक्सेस करेंगी तो हम लोग एक एक इंडिविजल को भेज नहीं सकते हैं एक धन को पूरा का पूरा content mail कर रहे हैं तो यह possible नहीं होता है तो इसको क्या करते हैं हम लोग एक public website बना लेते हैं मतलब एक information का एक ऐसा source बना लेते हैं हम लोग जो कि सब के लिए अवलेबल होता है कोई भी कहीं पर भी बैठा हुआ आदमी इसको खोल सकता है उसको एक्सेस कर सकता है उसको रीड कर सकता है उसको सारे चाहिश उसमें से बढ़ सकता है देख सकते हैं ठीक है तो इस टाइब के प्लै कि बहुत सारे यहां पर हम लोग के पास कि बहुत सारे इस प्रकार के हम लोग के पास लेट से से वह एवलेबल होते हैं तो इतने सारी वेबसाईट ने हमारे पास दिये हुए हैं तो इस प्रकार के जो इनफॉर्मिशन होती वो यूजर बहुत लाबदायक होता है उस फॉर्स इंफॉर्मिशन को रिड करके बहुत सारी यौन ले तो से हमそरे कि मीं सब्सकुर्स şिर्ष करतें अब गूगल पर सब्सक्राइब तो वह इंटरनेट के ऐसा सोर्स आज की डेट पे जिस पर हम लोग को बहुत सब्सक्राइब और इंटरनेट पर मोबाइल ठीक है यहां पर मैंने सर्च कर लिया तो यहां पर हम लोग को यह सारा चीज़े कहां मिल रहा है इस गूगल की वेबसाइट पर मिल रही है और उसके बाद यहां पर बहुत सारी वेबसाइट बनी होती है जिसमें हम लोग को उस प्रकार की रिलेटेड इंफॉर्मे तो यहां पर हम लोग को पूरे की पूरे मोबाइल फोन की जानकारी मिल जाती है उसका रेट क्या यह वह सब चीज़ों की जानकारी जो हमें चाहिए उसके बारे में हम लोग यहां पर इंफॉर्मेशन ले सकते तो यह सब्सक्राइब कर सकता है कहीं से भी कोई भी उसको एक्सेस कर सकता है तो यहां पर वेबसाइट की बात करेंगे तो वह वेबचेशन होगा और वेब पेजसेंदर बहुत सरे यहां पर अप्लोडिंग और डाउनलोडिंग अप्लोडिंग अगर हम लोग बात करें तो जनरली जो हमारा वेबसाइट होता है वह क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्ट्चर पर काम करता है मतलब कोई भी एक क्लाइंट कंप्यूटर होगा जो क्लाइंट कंप्यूटर है वो क्या करेगा इस वेब सर्वर को कि अब रिक्वेश्ट कैसे सेंड करेगा कि रिक्वेश्ट करेगा कोई वी यूरल से मान कि चलो यूरल यहां पर डाले ठीक है स्क्रांघ्रण करें बाइट कासे क्लाइंट कमप्यूटर हम लोग जो यूस कर रहे हैं अब जिससे हम लोग ऊपर सकते हैं और मैं यहां फुछ बीची ओपन करता हूं अगर यहां पिखिज यहां है सकते हैं यहां पर यहां पर sau होता है यहां पर ये वाला जो है। यहां पर मैं इसे सकते इसे वह क्वेरी के फॉरम पर वो रिक्वेश्ट दया वहा से अमदों को 21 मिला कुछ इस परका लां मैं देखे एक और इसके अंदरर रिलेटेड इनफॉर्मिशन हम लोς को मिल जाती है तो जो यहां पर वेब साइट होती है वो जनरली क्लाइंट सर्वर अर्किटेक्ट्र में काम करते हैं तो अब देखो यहां पर अगर हम लोग क्लाइंट कंप्यूटर से कुछ भी चीज हम लोग वेब सरवर तक भीजते हैं तो क्या होगा इसको हम लोग बोलेंगे अप्लोडीं कि वैब सर्वर्स होते हैं वह सारी चीज़ा हम लोग बात में देखने कि इसको हम लोग बोलेंगे अप्लोडीं से नहीं वैसे यहां पर अगर हम लोग वेब सर्वर से कुछ चीज हम लोग को अपने क्लाइंट कंप्यूटर पे लेके आते हैं तो इसको इस प्रोसेस का लोग बटें डाउनलोडे ना जैसे कि हम लोग बरा एक्जाम फॉर्म जब हम लोग भरे तो ऑनलाइन फॉर्म फॉटो अपलोड करना पड़ा हम लोग उसमें सिंग्नेचर अपलोड किये अपने जा रहा है तो वहां पर हम लोगने क्या किया किए अगर हम को कोई फाइल दाउंलोड करना है लोग फिर इमेजे से अपने कंप्यूटर या फिर मुबाइल फोर्म में डाउनलोड होता है तो यहां अप्लोडिंग और डाउनलोडिंग दो ही चीज़ होती इंटरनेट या तो डेटा हमारे कंप्यूटर से वेब सर्वर तक जाएगा या फिर वेब सर्वर से हमारे कंप्यूटर गाएगा इसके अलावा इसके बीच में कुछ भी नहीं होता है तो अप्लोडिंग और डाउनलोडिंग ही यहां पर होती है जब भी हम लोग कोई भी इंटरनेट की बात करें तो इसमें दोई चीज होती है अगर विश्वास नहीं होता है तो मैं यहां पर स्पीड टेश्ट में दिखा देता हूं कि कर सकते हैं की स्पीड टेश्ट में दोई चीज चेक करता है हमेशा और इसके अलावा इंटरनेट में कुछ नहीं होता है तिक है यहां पर मेरा इंटरनेट जो वह एक है ठीक है और यहां पर देख सकते हैं लोग ठीक है यहां पर देखें दो चीज पिंक कर रहा है और डाउनलोड और अप्लोड दो चीज़ा यहां पर देखें यह डाउनलोड का हो गया और यह अप्लोड अभी दिखाएगा तो यह दो चीज यहां पर हम लोगों को देखने के लिए मिलती है तो इस प्रकार से जो डाउनलोडिंग और अप्लोडिंग है ठीक है वह रिक्वेश्ट सेंड होता है वेब सर्वर तक और वेब सर्व से लेके क्लाइंट कंप्यूटर तब हम लोग रिस्वांस मिलता है तो दो ही चीज यहां पर होती वह रिक्वेश्ट को अप्लोडिंग बोलते हैं तो जो भी अप्लोडिंग या डाउनलोडिंग होता है वह एफ टीपी के द्वारा होता है मतलब होता है फाइल ट्रांसफर फाइल ट्रांसफर प्रोटो काल एक एसा प्रोटोकॉल होता है लिए जन्रलीक इंटरनेट प्रोटोकॉल है मतब प्रोटोकॉल मतलब होता है रूमसा रूमसाना सब्सक् gazeон टो फाइल करने के लीए स्काम्ट बनाया गए है तो यह इसी को बोल टो ब्लोड करने में और किसी भी फाइल को reght करने किसी भी फाइल को डाउनलोड करने में अगर किसी भी कोई भी वैब ब्राउजर पर जो भी हम लोग एप्लिकेशन यूज कर रहे हैं उसमें हम लोग ने FTP का प्रोग्राम नहीं लगाया है तो हम लोग कोई भी फाइल ना अप्लोड कर पाएंगे ना डाउनलोड कर पाएंगे ना उसमें अप्लोड कर पाएंगे ना उससे डाउनलोड कर पाएंगे जैसे बहुत सारी चीजे होती है कि जैसे tech- pewno से वेब सरेंगर में बहुत सारी इंफोर्मेशन फान इससे में लोग डालते है यह चाउthemस में हम लुज़ान को यह होता है कि एक बहुत बढ़ा कural computer बोसं ुसमें बहुत सारी डीस टॉरेज होती है से हम लोगे नौर्मल कंप्यूटर में कPassब सार्ट कंप्यूटर क्नेक्ट होता है फिर मत्समान के चलो computer 10,000 computer एक लाग इस टाइप से बहुत सरे multiple computer से हो connect होता है और वहाँ से हम लोग को कोई भी request रिस्पॉंस वो करके देता है तो वहाँ पर जो हम लोग website बनाते हैं जो भी हम लोग खुद website बनाते हैं वह हम लोग कहां पर अप्लोड करेंगे तो उसके पास इतनी सारी स्पेस होती कि वह आराम से बहुत सारे डेटा उसके रख सकते हैं अब जैसे एक्जामपल में लेता हूं की यूट्यूब है यूट्यूब जो है हमारा है ठीक है अगर हम लोग इसके सर्वर की बात करें तो इसका सर्वर इतना बड़ा है कि वह मान के चलो आज के डेट पे कम से कम 2.3 वडियो शुझा है ले के 2.3 वीडियो को अब ही स्टोर करकर हुए लेकिन उस से ज्एधा वीडियो उसमें श्टोर करकर रखा है तो उसके लिए स्टोरेज कितनी जादा होगी ठीक है और पूरे दुनिया भर में यूट्यूब को 24 घंटे देखा जाता है मतब एक सेकंड के अगर हम लोग बात करें तो एक सेकंड में कम से कम करें यूट्यूब के वैब सर्वर में हम लोग को बहुत बड़ी स्टोरेज मिल जाते हैं तो यह जनरली यूट्यूब गूगल को प्रोड़क्त गूगल का एक डेटा सेंटर ठीक है इसका मैं एक वीडियो दिखाऊंगा आप लोगो उसको देखना आराम से और उसको समझना कि कैसा हो डेटा सेंटर होता और काम कैसे करता है मंट जुनली जो यहां पर हम लोग अपलोडिंग और डाउनलोडिंग देखते हैं वह से ही पॉसिबल हो परहें वेबसाइट छाफ देखो जनली दो टाइप के वैबसाइट होते है एक होता स्टैक वेबसाइट सेगड होता है डायमिक वेबसाइट दो टाइप के वेबसाइट होते हैं दोनों का फंक्शन अलाग अलाग है यहां पर देखते हैं वेबसाइट यहां पर सिंपल सी भाषण में समझाता हूं तो सबसे फॉर्स टाइप यहां पर स्टैक्ट वेबसाइट decided to watch website होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ इनफॉर्मेश्छन सो करते हैं इस थे कि मैं कोई भी इनपुट नहीं डाला जाता है प्लिक ऊस्समें पहले सी सारह डाल दिया जाता है और यहां फिशकर दियहां जाता है जैसे हमारे कॉलेज का वैब साइट है गैसनाइक और 14 लुट और टी ये जा हमारे कॉलेज का वैब साइट है स्वाझते कव्य करना चाहेंग में ऑर इसको बना के अपलोड कर दिया है। सर्वर पे जैसी हमने उसको अप्लोड कर दिया तो जो भी इंफॉर्मेशन इसमें हमने डाला है ठीक है वह इंफॉर्मेशन जब तक हम लोग नेक्स्ट अपडेट नहीं करेंगे तब तक वो करते रहेगा तो यहां पर देखते हैं सब्सक्राइब कोई भी नहीं होगा ठीक है सारा चीज हम लोग है सब्सक्राइब करना है तो हम लोग को एश्टीमेल कोड पे मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा तो बहुत सारे एश्टीमेल एडिटर आते हैं जिसके तुरू हम लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं जो सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करने का काम करते हैं अदर्वाइस इसके अलावा स्टैटिक वेबसाइट में और कोई भी काम नहीं होता है अगर उसा इंफॉर्मेशन में लोग को कुछ भी चेंज करने होते हैं तो हम लोगो डारेक्ट स्टैरियम्ल को लारेइश बिद्रकाइफ करना थे आयंगे तो यह लोग बॉलते हैं स्टैटिक वेबसाइट ठीक है इस्टैटिक मतलब होता है कि जो प्रिक्वेंट्ली चेंज नहीं होता है ठीक है मतलब जो बार-बार चेंज नहीं होता है तरही हो इस यह हुआ स्टाइटिक वयव्पसरिट आप सेकेंड होता है डैनामिक वेबसाइट डैन apert अMYक वेबसाइट होते है जो हर ले मैं पुल सेकेंड हर मिनाट हर घंटे कर सेट होते रहते हैं त्क है रूम अर्मिनाट हर गंटे हर सेकेंड लेकं वह तो होते रहता ह Fach speaking जब जब ओपन करेंगे हम लोग को कंटेंट नया मिलता है वह भी वैबसाइट है ये वह भी एक एक है तो टो है जितने और रहें मोको में लोको लोग नया नया इंपोर्मेशन वहा unfold पोश्ट मिलते जाता इस प्रकार के वेब सैट होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं डायनमिक वेब साइट क्या होते हैं इसमें बहुत सारी कॉंप्लेक्स कोडिंग हम लोग अगर नहीं पड़ती है जैसे पीएच पी एस पी ठीक है और जीएस पी इस टाप के बहुत सारे अलग-अलग प्रोग्रामिंग लाइंग जिसकी हेल्प से हम लोग उसको बना पाते हैं ठीक है तो इस प्रकार के वैबसाइंट को हम लोग वह बनते डामिक वेबसाइट चिक के जो की रेगुलर इंटर्वल में वह होते जाते हैं उसके जो डेटा होंगे ठोकि पाते हैं टाकि यह 스बूक हो गया ट्विटर होलग ईस्टाग्राम हो गया जैसे कि रिल समीत भ्यस सीतीitarian कि जिसमें जो information होता है वो फ्रिक्वेंटली चेंज होता है कुछ एक रेगुलर टाइम इंटर्वल में वो चेंज करकी आ जाता है उसको जैसे न्यूस होता है तो कि न्यूस पोर्टल्स होते हैं बहुत सारे ऑनलाइन न्यूस पोर्टल टैम टैम सोफ इंडिया हम लोग देखते जाते हैं तो इस टाइब के वेबसेट को लोग बोलते हैं डायनामिक वेबसेट अब करेंपूत करेंग न्यूस का रदूतम दोर्टल थोर्टल से वेबसेटमाल्स टाइबेन रिंगलों से जाएबदयों में जाके लोग न्यूसराओम।